Hey everyone, welcome back to my channel. It's me Simran Sahni and आज है वो द मोस्ट इंपॉर्टेंट डे क्योंकि AUGUST की हो गई है शुरुआत और आप हमें बनाना है अपनी पूरी बेहतरीन वाली, आप कह सकते हो पूरी तैयारी करनी है जिससे AUGUST के अंदर ही हमारा सिलेबस भी कंप्लीट हो, हमारे टेस्ट भी कंडक्ट हो जाए, हमारा रिवीजन भी हो जाए और वो 40 और 40 ना वो सपना हमें सच दिखने लग जाए। तो ये सब कैसे होने वाला है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। जैसे पिछले साल नवंबर स्ट्रैटेजी बनाई गई थी, 1 नवंबर से पढ़कर आप लोगों के सीनियर्स जो थे उन्हें होश आया था कि नहीं भैया अब सेफ जोन श्रिंक हो रहा है, अब मुझे आके खोलनी पड़ेगी। ये दिन आपके लिए आज है, उनका नवंबर में आया था, आपका आज AUGUST अभी से शुरू हो जाना चाहिए। तो ईच एंड एवरी स्टेप जो आप लोगों को फॉलो करना है AUGUST के अंदर वो आज आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा और 10 मिनट बाद तुम्हारी शुरुआत हो चुकी होगी अपने 40 40 मार्क्स स्कोर करने वाली। ओके, और बहुत मेहनत और लगन से आप पढ़ोगे भी, जस्ट स्टार्ट दिस वीडियो और धीरे धीरे आपको समझ में आता रहेगा। अब बीइंग ए स्टूडेंट सबसे इंपॉर्टेंट 10 12 9 10 9 11 सबसे बात की जा रही है यहाँ पे। तो भाई ये सुनो, सबसे पहला टास्क आपके सामने क्या है, आपका फर्स्ट टास्क जो आपको कंप्लीट करने हैं, कॉमन सेंस से बताओ क्या है कि जो हमारा Term-1 का सिलेबस है उसको मुझे कंप्लीट करना है। ठीक है, Term-1 का सिलेबस जो है मेरा, मुझे उसे कंप्लीट करना है। This is your first task. ठीक है, अब एक चीज़ आप छोटी सी सुनो, ये सिलेबस कंप्लीट करने के लिए आपके पास कितना समय है? आपके पास है AUGUST, सबसे ज़्यादा तो AUGUST है, then you are having September और then you are having October. ठीक है, नवंबर से तो हमारे किसी भी समय पेपर शुरू हो सकते हैं, बीच में इसमें हम थोड़ा बहुत Term-2 का भी पढ़ते रहेंगे, है ना। तो अब आप मेरी ये बात सुनो, आपको पता है हमारे यहाँ इंडिया में अक्टूबर, मिड अक्टूबर से और नवंबर में जो है हमारे फेस्टिवल शुरू हो जाते हैं, है ना। हम सबके फेस्टिवल शुरू हो जाते हैं और फेस्टिवल्स के बीच में गाइस पढ़ने पे से ध्यान ना कहो आप, तब भी फोकस हमारा हटता ज़रूर है। ठीक है, अभी मैंने कैलेंडर में चेक नहीं करा है प्रॉपर डेट कब से हमारे जो त्यौहार है वो शुरू हो रहे हैं, बट स्टिल जब मैं आपका चैलेंज बनाऊंगी तो मैं आपको बता दूंगी। तो आप एक चीज़ समझ लो, इफ़ यू आर थिंकिंग कि बहुत टाइम पड़ा है तो बहुत टाइम नहीं है। ये AUGUST से सितंबर के अंदर हमें सब कुछ जो है कंप्लीट करना है, बिकॉज गाइज मिड अक्टूबर में हम लोगों का क्या शुरू हो जाते हैं, फेस्टिवल शुरू हो जाते हैं, फिर थोड़ा थोड़ा फोकस आपका हटने लग जाएगा। ठीक है, अब भाई हमारे शुरुआत से हमारे यहाँ पे जो है ट्रेडिशन है हमारा, we are having festivals in October and November, plus आपके डेट शीट आ चुकी होगी, सैम्पल पेपर आ चुके होंगे, तो बहुत कुछ ना हसल बसल सा रहता है हमारा इसमें अक्टूबर और नवंबर के अंदर। तो इसलिए द फर्स्ट टास्क इज कि AUGUST सितंबर के अंदर ही हम अपना प्लान बना के Term-1 का फुल सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे। तो ये चीज़ समझ लो, जब यहाँ पे यार मैं कैसे आपको कहूँ फेस्टिवल होगा तो मत सेलिब्रेट करना, मत एंजॉय करना, यार वही तो लाइफ में हमें एंजॉय करने का टाइम मिलेंगे 5 से 6 दिन, कितना मज़ा आता है। तो उस मज़े को इंजॉय करने के लिए, उन दिनों को एंजॉय करने के लिए आपको ये ज़रूर याद रखना है, कल पे नहीं छोड़ सकते हो, आपकी बहुत समय बचा है, फिर वो कल वाला समय चला जाता है। ठीक है, तो इसलिए AUGUST एंड सितंबर लिख लो अपने माइंड में, अपने हर जगह पे स्टोर कर लो, मेरा सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए विद रिविजन। सिलेबस कंप्लीट मतलब ये नहीं कि कॉपियाँ भरी हैं, कॉपी नहीं, माइंड में स्टोर होनी चाहिए इन्फॉर्मेशन, ये चीज़ आपको ज़रूर समझनी है। सेकेंड चीज़, हमारे ग्रुप में हम सब इतने बच्चे जो भी हैं जो वीडियो देख रहे हैं, काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जो सोच रहे होंगे अरे क्या हुआ, एमसीक्यू का पेपर ही तो है, कर लूँगा, क्या हो गया, एमसीक्यू ही तो है, कर लूँगा। और ये उनकी सबसे बड़ी गलती है। एमसीक्यू का पेपर होना आप एक तरीके से कह सकते हो कि आपको बुक के किसी भी कोने से क्वेश्चन उठ के आ सकता है। तो एमसीक्यू का पेपर के लिए देखो, मैं आपको 100 एमसीक्यू करा दूंगी, 200 करा दूंगी, आप 1000 एमसीक्यू क्यों ना पढ़ लो, फिर भी कोई ना कोई एमसीक्यू हमारे बोर्ड एग्जामिनर्स जो है या आपके टीचर जो है बना के ऐसा दे ही देंगे।
देंगे।
जरूर ऐसे क्वेश्चन आएंगे that will be in different language और आप उन्हें आंसर करोगे। कैसे करोगे? जब आप लोगों को चैप्टर का कॉन्सेप्ट जो है वो फुल ऑन क्लियर होगा, तुम्हें पता है भाई चैप्टर में क्या हो रहा है, what is happening in the chapter, किसने किसको क्या किस समय पे कहा, क्या चीज़ का प्रोसेस क्या है, कौन सा वॉर किस डेट पे हुआ, कौन से डेफिनेशन का ये है, जैसे डेफिनेशन लिखी आ जाएगी तुम्हें बताना होगा कौन सा प्रोसेस है ये, कौन सी रिएक्शन, ये वो सब कुछ यहाँ स्टोर होना चाहिए। तो वो स्टोर कैसे करते हो? आपका पैटर्न वही रहेगा पिछले साल वाला, क्या कि पहले चैप्टर को रीड करोगे, फिर उस चैप्टर की वीडियो देख के उसको समझोगे, फिर उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है आप लोग पहले लॉन्ग वाले करते थे, बस अब उसकी जगह एमसीक्यू करने हैं, बस एक स्लाइड चेंज आया है आपका, ठीक है। पढ़ना उसी तरीके से है, चैप्टर पहले पूरी वीडियो देखी, चैप्टर को रीड कर लिया और फिर बस जैसे long answer short answer learn करने समझने बैठते थे, उसकी जगह बस अब एमसीक्यू करने। This is the minor change जो आया है। अगर कोई बच्चा ये समझ आ रहा है एमसीक्यू है कर लूँगा, तो ये काम मत करना, मैंने आपको आज पहले अगस्त को ही बता दिया है। अब बात करती हूँ मैं न्यूमेरिकल students की। तो गाइस आपके लिए तो बहुत कम चेंज आया है न्यूमेरिकल वाले बच्चों, क्यों? आप लोगों को तो सॉल्व करके अब भी अपने जितने भी आपके एमसीक्यू आएंगे आपको सॉल्व करके तो ज़रूर देखने पड़ेंगे, है ना। हर एक एमसीक्यू को आपको सॉल्व करके देखना है, तो आप लोगों का पूरा टाइम लगना है। तो जब अभी मैं आपका टाइम टेबल बनाऊंगी, जब अभी मैं आपका चैलेंज बनाऊंगी, तो numerical subjects, I will not teach you maths, मैं आपको मैथ्स पढ़ाऊंगी नहीं, बट मैं आपको मैथ्स को करने की कैसे आप कर सकते हो, because tenth तक तो मेरे पास भी मैथ्स थी, I scored very good in maths, ठीक है, I was topper of class 10। तो इसीलिए बता रही हूँ आपको कि कैसे आप लोग मैथ्स में भी अच्छे मार्क्स स्कोर करोगे, ठीक है। तो मैं आपको टिप्स ज़रूर दूंगी कैसे एमसीक्यूज़ को करोगे।
कब होगा, कैसे?
मेरे को मैथ्स का एमसीक्यू करते हुए किसी में ज़्यादा टाइम लग जाएगा, किसी का आंसर बहुत जल्दी निकल आएगा, तो वो चीज़ कैसे होगी कि भाई हमारा with in the given time हमारा पेपर कंप्लीट हो जाए, तो वो कब होगी? जब आपने प्रैक्टिस कर रखी होगी। तो न्यूमेरिकल students तुम्हें भी पूरा वही तुम्हारा पैटर्न तो वही चलना है ना कि चैप्टर आपने समझा, आपने एक्सरसाइज 1 करी, 2 करी, रिसोर्सेज बुक से जो होती हैं अलग अलग उसके क्वेश्चन करने शुरू करे, नए नए एमसीक्यू क्वेश्चन ट्राई करे, तो आपका पैटर्न तो वही है, कोई चेंज थोड़ी है। बस ये है पेपर अब एमसीक्यू फॉर्मेट में आने वाला है, उसके लिए तुम्हारे पास एमसीक्यू मैराथन है जिससे आप अपनी पढ़ाई करने वाले हो। अब ये दो बातें हो गई हमारी, दोनों चीज़ें अपने दिमाग में ब-, स्टोर कर लो। अगस्त सितंबर में Syllabus Completion हो जाना चाहिए, चैप्टर भी पढ़ना है और कॉन्सेप्ट भी समझना है, फिर एमसीक्यू करेंगे। अब भाई तीसरी चीज़ आती है, तीसरी चीज़ गाइज ये है आपके स्कूल के पीरियोडिकल एग्जाम, ठीक है। हम लोगों ने पिछले साल जो है हम ऑनलाइन क्लास वगैरह बच्चे थे, हम, हमें नहीं पता था कि ऐसा कुछ हो जाएगा इंटरनल असेसमेंट, ठीक है, तो इसलिए बच्चों का मेन फोकस बोर्ड्स पे था। बट इस साल you guys have a clear guidelines that आपका पीरियोडिकल भी मैटर करता है। दस दस नंबर हमारे स्कूल के हाथ में है हमें देने, तो इसलिए इस पीरियोडिकल के टेन मार्क्स, गाइस टेन मार्क्स भी ना बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। I don't think so कोई और तुम्हें ये बात बताएगा या नहीं बताएगा, बट ये दस नंबर की वैल्यू को मत भूलना। आज का topper student of class twelfth या टेंथ जिनका रिजल्ट आएगा और एक परसेंट उनके उनके कॉम्पिटिटर से कम आते हैं, समझो एक परसेंट भी अगर कम आते हैं ना तो वो दर्द यहाँ लगता है यहाँ पे, समझ गए आप मेरी बात को। तो ये दस नंबर ना बहुत मैटर करते हैं आपके हर एक सब्जेक्ट के दस नंबर इस with your periodicals, with your school teachers, ठीक है। तो इसलिए अब जब नेक्स्ट टाइम आप अपनी ऑनलाइन क्लास अटेंड करोगे या आपका स्कूल खुल गया है तो that will be in a best way, ठीक है। जैसे स्कूल तैयार होके अच्छे, मतलब यूनिफॉर्म से बात नहीं हो रही है, मतलब कि प्रिपेयर्ड होके आप रोज स्कूल जाते थे, समझते थे टीचर्स से, उन्होंने कोई होमवर्क दिया तो आप टाइम पे करते थे, अगले दिन टेस्ट है तो आप प्रिपेयर करके गए हो, वैसे ही आपको करना है। आप पीरियोडिकल्स में गाइस जितने भी चैप्टर्स आने वाले हैं, समझ गए, जो भी चैप्टर आपको स्कूल ने बताया है कि ये पीरियोडिकल के लिए आपको पढ़ना है, उसको आपको प्रायोरिटी पे रख के पहले कंप्लीट करोगे।
तो जो स्कूल
रिक्वेस्ट में मुझे मैसेज करके कहना, दीदी मेरे पीरियोडिकल में ये वाला एमसीक्यू वाले में एग्जाम में ये जो भी आपका पीरियोडिकल हो रहा है, दीदी ये वाला चैप्टर है, प्लीज़ इसके क्वेश्चन पहले करा दो, क्योंकि टेन मार्क्स ये पीरियोडिकल वाले भी तुम्हें सिक्योर करके अपने पास स्टोर करके रख लेने हैं। That should be in your court. ये दस नंबर वो कब होंगे? बिल्कुल अच्छे से कि तुम्हारी मैम ये बोले अरे ये तो मेरा बच्चा है, इसने तो अच्छे से ऑनलाइन क्लास अटेंड करी है, ये तो इतने अच्छे से हर एक टेस्ट देता था, ये इतना सिंसियर है, मैं इसे दस नंबर दूंगी। कहीं स्कूल वाले आपके इसकी जगह एट या सेवन ना दे दे, क्योंकि ये दो नंबर हमारे को बहुत भारी पड़ेंगे जब हमारी परसेंटेज आएगी। तो इसलिए अभी टाइम है तो मैंने तुम्हें बता दिया है कि स्कूल के पीरियोडिकल के लिए भी प्रिपरेशन करनी है। कोई हेल्प चाहिए होगी आप कमेंट कर दीजिए, इसके एमसीक्यू क्वेश्चन बना दो, एक से दो दिन में तुम्हें मिल जाएंगे, ठीक है। बस ये है कि तुम कमेंट करोगे मेरे को, ठीक है। तो पीरियोडिकल्स पे भी पूरा ध्यान देना है, ये नहीं कि एमसीक्यू और जो हमारा नवंबर का पेपर है उसके चक्कर में आप बस पीरियोडिकल पे बिल्कुल ध्यान मत दो या स्किप कर दो, दो ही ना, ये काम मत करना। Fourth thing and the last thing, chapter complete कैसे होंगे, कैसे आप एक एक चैप्टर को उठा के वहाँ साइड में रख दोगे, तू हो गया भाई, तू साइड में बैठ जा, अब तेरे को हफ्ते में एक बार मेरे बस रिविजन मारूंगा।
अब last
ये चीज़ पॉसिबल कैसे होने वाली है? तो सबसे पहली चीज़ जो मैं तुम्हें तब से कह रही हूँ कि अगर नहीं करा है अभी तक तो भी उठा के लाओ और उस पे जो है अपना पूरा सिलेबस लिखो।
पेपर एक
Term-1 में जितने चैप्टर्स आ रहे हैं उनको एक पेपर पे हर एक सब्जेक्ट के लिखो, जिससे समझ में आए कि ये चैप्टर जो है इनको किल करके दिमाग में बसा लेना है। उसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, अगर किसी बच्चे ने अभी तक नहीं लिखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आई टैब में प्लेलिस्ट डाल दी है। हर एक जो सिलेबस है आपका नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ मैंने अलग अलग वीडियोस बना दिए पाँच छः मिनट की कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। आप टेंथ के हो तो टेंथ का ही सिलेबस देखो, नाइन्थ का ही देखो कि नाइन्थ का देख के टाइम वेस्ट नहीं होगा।
क्यों तो टेंथ का
आप ट्वेल्थ के हो तो ट्वेल्थ का देखना, नाइन्थ इलेवंथ का देखिए आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो भाई सिलेबस लिख लो। उसके बाद जो ये चैप्टर आप करोगे ना, तो भाई चैप्टर को बहुत ध्यान से और पूरा टाइम देना है। यहाँ आपकी ये सबसे मेन स्टेप है। दीदी कितने दिन में हम एक चैप्टर को करें? तो गाइस जब चैप्टर को किसी को उठाओगे ना तो उसे ऐसे पढ़ना है कि वो नवंबर में जो Term-1 का बोर्ड एग्जाम होगा तब तक के लिए रेडी करना है उसको। तो वो कैसे हो पाएगा? जब आप उसको डिजायर्ड टाइम दोगे। ये नहीं कि एक दिन में आपने तीन तीन चैप्टर कंप्लीट कर लिए और जल्दी जल्दीबाजी में कह दिया मेरा सिलेबस कंप्लीट हो गया। नो, अगर मैं आपको अपने अकॉर्डिंग बताऊं, आगे आपको चैलेंजेस वीडियो में और क्लियरली पता चल जाएगा। अगर मैं आपको अपने अकॉर्डिंग बताऊं तो मिनिमम, मिनिमम मतलब पता है ना, कम से कम आपको एक चैप्टर को जो है टू डेज दोगे, ठीक है। टू डेज तो देने ही देने हैं एक चैप्टर को, ठीक है। चाहे आप रोज़ इसको तीन घंटे पढ़ो या तीन दो घंटे पढ़ो, टू डेज आप एक चैप्टर को दोगे ही। And each day you will take two subjects. रोज़ आप दो सब्जेक्ट लेते हुए चलोगे, उससे ज़्यादा मत लेना। होमवर्क होगा कोई वो करोगे, जैसे if you are having numerical subject, maths है, फिजिक्स है, जो भी है, वो तो आप डेफिनेटली रोज़ करना ही है, इसको एक भी दिन स्किप नहीं होना चाहिए। बट जो आपका थ्योरेटिकल सब्जेक्ट होगा या अगर आप साइंस कर रहे हो तो जो भी है टू सब्जेक्ट्स पर डे आप लेते हुए चलोगे, वो जब आपकी क्लास वाइज वीडियो आएगी उसमें आपको समझ में आ जाएगा। ये वीडियो आपका पूरा एक माइंडसेट है जिस हिसाब से आप लोगों ने अपने अगस्त का जो है पूरा अपना दिमाग में फिट कर लेना है कि एक अगस्त से पढ़कर कैसे मैं अपने 99% मार्क्स स्कोर करने वाला हूँ। तो मिनिमम दो दिन लगाओगे आप एक चैप्टर को। सपोज करो आपने एक चैप्टर उठाया है तो उसकी फर्स्ट टाइम आप क्या करोगे, फुल रीडिंग करोगे। बट कई बार हम पहले रीडिंग करते हो तो हम घबरा जाते हैं, हमें समझ में नहीं आता है चैप्टर, तो उसके लिए आप जो है रीडिंग बाद में कर सकते हो। पहले आप सो एंड सो चैप्टर की वीडियो देख लोगे, जो मैंने पढ़ा है मेरे से, जो मैंने नहीं पढ़ा है, जैसे साइंस है और मैथ्स हो गई या कोई और सब चैप्टर तो मैंने नहीं बताया तो अपने कोई फेवरेट टीचर से, और जैसे एस एस टी हो गई, इंग्लिश हो गई, political science, economics, Indian economics, macro economics, geography, तो मैंने पढ़ा है मेरे से पढ़ लेना एज योर विश। बट क्या करना है आपको, सबसे पहले चैप्टर की वीडियो देख लेना, एक्सप्लेनेशन वीडियो, चाहे उसमें जितना भी टाइम लगे, पूरी वीडियो देख लेनी है आपको। उसके बाद आपका सेकंड स्टेप क्या होगा, चैप्टर की रीडिंग करना। I know हम इसको स्किप कर देते हैं, चैप्टर रीड नहीं करते, बट अब जब आपका एमसीक्यू एग्जाम आ गया है तो चैप्टर रीड करना इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश का नहीं भी करोगे चलेगा, बिकॉज इंग्लिश आपको पता है मैंने कैसे पढ़ाई है, you don't even need anything else. अगर वीडियो देख लिया, बहुत ही एमसीक्यू मैराथन देख लोगे, डबल काम खत्म। बट बाकी सब्जेक्ट्स में चैप्टर रीड ज़रूर करने वाले हो आप, ठीक है। तो भाई हम इस चीज़ को छोड़ते हैं, चैप्टर रीड करने में तो बहुत टाइम लगेगा, मेरा सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। भाई अगर चैप्टर रीड कर लिया ना तो किसी कोने में से भी एमसीक्यू आ जाए तुम उसे आंसर कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट पहले वीडियो देख लोगे, then you have to read the chapter. अब इसके अंदर आपको एक दिन लग सकता है पूरा, जैसे पहले लगता था वीडियो देखी, थोड़ी देर रेस्ट करा, दूसरा वाला सब्जेक्ट पढ़ा, रात को बैठ के चैप्टर की रीडिंग कर ली, मार्क कर ली इंपॉर्टेंट पॉइंट, साथ के साथ अपने जो पेपर्स रेडी कर रखे हैं, रजिस्टर रेडी कर रखा है, एस एस टी करे तो एस एस टी, साइंस करे थे तो साइंस, फिजिक्स करे तो फिजिक्स, कोई क्वेश्चन पढ़े हैं इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, इन टेक्स्ट है, सॉल्व कर करके देख लिए। तो पूरा उसी हैबिट में चलना है आपको, पूरा एक दिन लगाना इस काम में कि पहले चैप्टर रीड करा, उसके जो अपनी वीडियो देख ली और उसके इंपॉर्टेंट सेल्फ नोट्स जो है क्रिएट कर लिए। अगले दिन पहुंचना एमसीक्यू पे, ठीक है, अगले दिन पहुंचना एमसीक्यू में, तुम्हें मेरी एमसीक्यू मैराथन सीरीज मिल जाएगी। सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ क्वेश्चन मैं करा रही हूँ एमसीक्यू मैराथन में। तुम्हारे पास कोई रिसोर्स बुक भी होगी जिसमें से तुम देख रहे हो, नहीं है तो कोई बात नहीं, एमसीक्यू मैराथन में आपको सब मिल जाएगा, तो ये भी देख ली। प्लस इंस्टाग्राम पर मैंने जो है अलग एमसीक्यू क्वेश्चंस डाल रखे हैं, वहाँ से मिल गए। तो ये टू डेज़ का एक प्लान होना चाहिए कि अगर आपने एक चैप्टर उठाया है तो उसको आप कम से कम दो दिन तक करोगे। एक दिन चैप्टर की रीडिंग, एक दिन चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगले दिन करोगे एमसीक्यू, ठीक है, और फिर खुद से टेस्ट लोगे। तो ये समझ लो एक चैप्टर को दो दिन देंगे हम, तो हमारा जो है ना, अभी हमें आज के लिए नहीं पढ़ना है कि आज पढ़ा कल भूल गए, वो नवंबर तक के लिए रेडी करना है हमने। तो वो इसलिए होगा जब आप इस तरीके से पढ़ोगे। और ज़रूर जैसे मैंने आपको रिसेंट वीडियो में जो है ये रेडी करवाए थे, रेडी करके रख लो अपने पास शीट ऑफ पेपर, चाहे पेस्ट करके, चाहे ए फोर साइज़ की शीट, या अपने एक एक स्पाइरल्स खरीद लो जिसमें आप सो एंड सो सब्जेक्ट के एम सी यू क्वेश्चन और अपनी Term-1 की प्रिपरेशन करने वाले हो, जिसमें शुरू के पेजेस पे समरी लिख लोगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिख लोगे, माइंड मैप क्रिएट कर लोगे, और आगे जो है वन वर्ड फॉर्मेट में आप अपने आंसर्स लिखने वाले हो। जैसे कि आप ये देख सकते हो, ये इंग्लिश का है, इस पूरे के पूरा जो मैंने पैक बनाया है ये पंद्रह बीस पेजेस का, इसमें इंग्लिश के चैप्टर्स आने वाले हैं। समझ गए कि ये मेरे पास रेडी है, जब मेरा पीरियोडिकल आएगा, जब मेरा बोर्ड एग्जाम आने वाला होगा, जब मेरे का आपका टेस्ट क्रिएट करना होगा, तो मैं इनमें से रिवाइज करके जो है आपको क्वेश्चंस बता दूंगी। और अगर मैं कोई स्टूडेंट हूँ तो यहाँ से क्वेश्चन पढ़ के मैं अगले दिन अपना टेस्ट दे दूंगी। तो ये तैयारी आपको करते हुए चलनी है, ठीक है। तो with this I have explain you each and every point जो आपको अभी याद रखना है।
अब पहला।
नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ। अब तुम ये चाहते हो ना कि एक एक चैप्टर का बता दो दीदी, इतने से इतने दिन में ये चैप्टर करो और कैसे अलग अलग क्लासेस का करेंगे, तो वो बात शुरू हो जाएगी हमारी कल से, वीडियोस उनकी आनी शुरू हो जाएगी। पहले आएगी नाइन्थ, पहले आएगी टेंथ और ट्वेल्थ की, फिर आएगी नाइन्थ इलेवंथ की। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियोज़ मिल जाएंगी। And with this bye bye, take care, best of luck. कोई क्वेरी है अभी इसी वीडियो में बता दो, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो जब मैं टेंथ इलेवन नाइन टेंथ की बनाऊंगी तो उसमें आपकी वो सब क्वेरीज क्लियर हो जाएंगी। तो now I am going, best of luck all the students. MCQ marathon को फॉलो करते रहो and do share this video with all your classmates. और मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।